नमस्कार, स्वागत है आप सभी का RPD NEWS में और मैं हूं आपके साथ सविता सिंह। भैरवलाल डामोर ने किया कांग्रेस पार्टी से आवेदन। डामोर के समर्थकों और कुशलगढ़ वासियों में खुशी की लहर। राजस्थान में विधानसभा चुनाव नजदीक है, सभी पार्टियां चुनावी रण में कूद चुकी हैं। कांग्रेस पार्टी ने भी सभी जिलों में ऑब्जर्वर लगाए हुए हैं, जो क्षेत्र में जाकर फीडबैक ले रहे हैं। कांग्रेस पार्टी के आला कमान ने इस बार विधानसभा चुनाव लड़ने के इच्छुक चाहे विधायक हो या मंत्री हो या हो कोई कांग्रेस का पदाधिकारी व कार्यकर्ता, सभी को चुनाव लड़ने के लिए टिकट के लिए आवेदन करना होगा। इसी कड़ी में पार्टी के सभी प्रबल दावेदारों ने अपने अपने आवेदन भर दिए हैं। इसी दौर के बीच बांसवाड़ा जिले की कुशलगढ़ विधानसभा क्षेत्र में भैरव लाल डामोर ने कांग्रेस पार्टी से आवेदन किया है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इनको प्रबल दावेदार माना जा रहा है। आवेदन के तुरंत बाद उनके समर्थकों में खुशी देखने को मिली है। चुनावों को लेकर आगे उनकी क्या रणनीति रहेगी, आइए सुनते हैं बीरबल कड़वा की ये खास मुलाकात भैरव लाल डामोर के साथ।
RPD NEWS से मैं बीरबल कड़वा और आज हम पहुंचे हैं कुशलगढ़ कुशलगढ़ विधानसभा कांग्रेस पार्टी से जो जिन्होंने उम्मीदवारी जताई है भैरवलाल जी डामोर, उनसे रूबरू होने जा रहे हैं। इनसे पूछते हैं इनके जीवन परिचय के बारे में, इन्होंने दावेदारी जताई है तो आगे इनके एजेंडे क्या रहेंगे, क्या मुद्दे रहेंगे, कुशलगढ़ को किस प्रकार से एक विकास की गति में सबसे आगे लाना चाहते हैं और पार्टी के प्रति इनकी क्या भावना है, वर्तमान सरकार के प्रति इनके क्या विचार है, तो जानते हैं। भैरवलाल जी, सबसे पहले हमारे चैनल में आपका स्वागत है।
Thank you sir.
तो भैरवलाल जी, अब की बार आपने पिछली बार भी आपने कदम ताल ठोकी थी विधानसभा के अंदर एक आवेदन किया था और अब की बार फिर आपका नाम चर्चाओं में है, क्या कहना चाहेंगे?
अब की बार भी मैंने दावेदारी की है।
जी जी।
इस क्षेत्र में, इस क्षेत्र से किसी ने अभी तक दावेदारी की नहीं है।
जी जी।
तो यहाँ की लोगों की जनप्रतिनिधि और आम जनता की मांग है कि इस क्षेत्र से भी कोई उम्मीदवार हो और इस क्षेत्र का मतलब हाँ, खेड़ा धरती क्षेत्र से इस क्षेत्र का सर्वांग सर्वांगीण विकास होना चाहिए।
जी जी। खेड़ा धरती से। जी जी। जी जी।
ये सबकी मंशा के अनुसार मैंने दावेदारी पेश की है।
जी जी।
और जो भी आगे पार्टी फैसला करेगी उस फैसले के अनुसार हम सरकार, कांग्रेस सरकार के साथ हैं।
जी जी। जी जी।
और सरकार ने,
जी।
गहलोत जी ने तो बहुत अच्छे काम किए हैं आम जन तक, यहाँ तक कि मतलब
जी जी। प्रत्येक योजनाओं को आम लोगों तक पहुंचाने का काम किया।
हाँ, प्रत्येक लोगों को, आम लोगों तक पहुँचाने का काम किया है। यहाँ तक कि मतलब जब बच्चा जन्म लेता है तब से लेकर के मरण तक उनको मतलब सेवाएं, जो भी मतलब लाभ देना चाहिए वो लाभ मिल रहा है।
जी जी। जी जी।
जैसे आज कोई एक्सीडेंट से मर जाता है तो दस लाख रुपये सरकार ने घोषणा की है।
जी जी। जी जी।
और कोई बीमार हो जाता है तो पच्चीस लाख तक का फ्री इलाज हो रहा है।
जी जी। जी
तो सरकार ने बहुत अच्छे काम किए हैं। इन योजनाओं को लेकर के हम चुनाव में जाएंगे और चुनाव में मतलब कांग्रेस जिसको भी टिकट देगा उसके साथ हैं और सरकार कांग्रेस की बनेगी, ये लोगों में मतलब जन भावना में मानस मतलब बना हुआ है।
जी जी। जी जी। तो आपके राजनीतिक करियर के बारे में जानते हैं, पहले आप क्या करते थे? ज़्यादातर लोगों ने बताया, हमने यहाँ पूछा तो लोगों ने कहा कि पहले आप हॉस्टल सुप्रिटेंडेंट रहे हैं और उनसे आपने फिर उसके बाद में आपने राजनीतिक क्षेत्र में आए, क्या कहना है?
ये तो क्या है कि <clears throat> मैंने सेवाएं तो दी हैं, लगभग 22 साल तक सेवाएं दी मैंने।
जी जी। जी जी।
स्कूलों में भी रहा, हॉस्टल सुप्रिटेंडेंट भी रहा।
जी जी।
लेकिन फिर मेरा मानस हुआ कि भाई लोगों को कोई सुविधाएं नहीं मिल रही है, तो इनको आगे कैसे बढ़ाया जाए।
जी जी।
ये क्षेत्र बहुत पिछड़ा है, शिक्षा के क्षेत्र में भी काफ़ी पिछड़ा है, विकास के क्षेत्र में भी पिछड़ा है।
जी जी। जी जी।
तो इसलिए मैंने विचार किया कि भाई लोगों की सेवा करें और अपनी जो भी ज़िंदगी रहे उसमें सेवा, मतलब लोगों की सेवा होगी और लोग आगे बढ़ेंगे तो मतलब विकास होगा, ऐसी मतलब विचारधारा।
जी जी जी। इसके अलावा भी कोई पद रहा आपके पास में जैसे राजनीतिक क्षेत्र में?
इसके अलावा मैं 2019 में जैसे ही मैंने सेवानिवृत्ति ली और उपचुनाव हुआ तो उसमें मैंने पंचायत समिति सदस्य का चुनाव लड़ा और नौ सौ इक्यावन से मैं जीता था।
जी जी जी।
और अभी वर्तमान में मैं पिपलोन कुंडिया डैम जो है, जो लगभग 900 किसानों का है, उसमें भी मैं अध्यक्ष अभी हूँ और वर्तमान में काम कर रहा हूँ।
जी जी। जी जी।
और हमारे तालाब का भी महेंद्रजीत सिंह मालविया साहब ने 10 करोड़ रुपए स्वीकृत किए, उसका काम चालू है।
जी कहीं ना कहीं किसानों के हितों की बात भी हमेशा करते हैं और विशेष तौर से उनके सेवा भाव में रहे। जैसे आपने बताया कि वर्तमान में आप अध्यक्ष भी हैं, तो किसानों से सीधा जुड़ाव आपका।
हाँ, किसानों से सीधा जुड़ाव है।
जी जी।
इसके साथ साथ मैंने अभी वर्तमान में एक एनीकट स्वीकृत कराया था नाथपुरा में, जो दो करोड़ और चौहत्तर लाख का था, वो भी पूर्ण हो चुका है, अभी भर भी गया है।
जी जी। जी। जी जी। जी जी।
फिर इसके अलावा भी हमने एक ढोलखरा में एक एनीकट अभी चार करोड़ नब्बे लाख का स्वीकृत कराया, एक जूना पानी में चार करोड़ नब्बे लाख का स्वीकृत कराया।
जी जी। जी जी।
इस प्रकार हमने यहाँ पर और भी हैं, दरोबड़िया पंचायत में कुकड़ीपाड़ा में भी अभी लगभग सात करोड़ का एनीकट प्रस्तावित है, वो भी शायद हो जाएगा।
जी जी।
इसके बाद एक गोकलपाड़ा में भी प्रस्तावित है, वो भी चार करोड़ का है।
जी जी।
इस प्रकार हमने इस क्षेत्र में मतलब ये बीस पंचायतें हैं, इस बीस पंचायतों में हमने सौदा कार्य दिए थे, उनमें से तीन कार्य तो अभी मतलब स्वीकृत हो चुके हैं, टेंडर हो चुके हैं और अभी शिलान्यास बहुत जल्दी होने वाला है।
जी जी। जी जी। तो इसके अलावा यहाँ की भौगोलिक समस्याएं क्या है?
भौगोलिक समस्याएं तो यहाँ क्या एरिया वैसे उबड़ खाबड़ है और इसमें विकास की बहुत कुछ संभावनाएं हैं।
जी जी। जी जी।
जैसे कि नदी नाले यहाँ भी काफ़ी बह के जा रहे हैं, इस पानी का उपयोग हम कैसे करें, इसमें एनीकट हो, तालाब हो, जो भी मतलब डैम, चेक डैम बनाए, ऐसी व्यवस्था हो जाए तो मतलब यहाँ के लोग जो बाहर मजदूरी पे जा रहे हैं वो मजदूरी पे न जा कर के यहाँ अच्छी खासी खेती करेंगे।
जी जी। जी जी।
खेती करेंगे तो बच्चों को भी पढ़ाएँगे। इस प्रकार यहाँ का विकास, सर्वांगीण विकास होगा।
जी जी। तो आप मानते हैं कि अगर मैं यहाँ से मेरे को अगर टिकट मिलती है तो हर क्षेत्र में अग्रणी भूमिका निभाऊँगा?
हाँ, यदि पार्टी मुझे टिकट देती है तो मैं इस पूरे घाटा क्षेत्र नहीं, समस्त कुशलगढ़ विधानसभा क्षेत्र में मतलब लोगों की अच्छी सेवाएं करेंगे।
जी जी।
उनके शिक्षा के क्षेत्र में, सिंचाई के क्षेत्र में, और भी जैसे युवा बेरोजगार हैं उनको भी कैसे आगे लाया जाए, इस प्रकार की मतलब
जी। एक बात है भैरव जी, अब की बार अगर बात करते हैं तो कांग्रेस सरकार को कहीं न कहीं विपक्ष ने घेरा है, विशेष तौर से बेरोजगारी को लेके ये या फिर जो नई जो भर्तियां उनको लेके, तो क्या कहना चाहेंगे उनको लेके?
ना, ऐसा कुछ नहीं है। गहलोत सरकार ने बहुत अच्छी भर्तियां निकाली है। ये तो केंद्र का मुद्दा है, केंद्र ने रोजगार देने में कमी की है, नहीं तो गहलोत जी ने तो अभी भर्तियों पे भर्तियां हो रही हैं
नहीं, भर्तियों पे भर्तियां तो हो रही, लेकिन काफ़ी बैन भी तो आया ना कहीं कभी।
ना। जो आया है वो तो क्या, जैसे पेपर लीक का मामला है, हाँ उसमें भी हुआ, लेकिन उसमें भी सरकार ने उनको भी मतलब कड़ी से कड़ी सज़ा दी जा रही है।
पेपर लीक, बिल्कुल। जी जी जी।
इसलिए उसमें भी मतलब ये विपक्ष तो क्या है कि अपना मतलब वोट बैंक के लिए करते हैं, लेकिन वो ज़्यादा कुछ ऐसा नहीं है।
जी जी।
गहलोत जी ने अभी भी भर्तियाँ कई मतलब प्रक्रियाधीन है, जिनका भी अभी पोस्टिंग होना बाकी है, आरएस की भर्तियाँ हो, चाहे कोई भी भर्ती हो, या शिक्षक अपने टीचर्स की भर्ती हो, उसमें भी अच्छा मतलब अभी और एक नया विकल्प भी आरपीएससी ने दे दिया है कि उसमें चार विकल्प होते हैं, उसमें विकल्प होते हैं, उसमें पांचवा विकल्प यदि मान लो इनमें से कोई नहीं है तो भी उसको भरना है, तो इस प्रकार मतलब इसमें काफ़ी सुधार किया जा रहा है।
जी जी जी। जी। जी जी। जी जी। तो
और सरकार चाहती है कि हमारी स्वच्छ छवि रहे और आगे भी सरकार रिपीट हो, इस प्रकार का मुख्यमंत्री जी का विजन है।
जी जी। अब की बार क्या मुद्दे रहेंगे? अगर आपको क्या लगता है जिस प्रकार से सरकार जाते जाते गिरती गिरती बची थी, सचिन पायलट और जैसे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की बात करें, बड़े लेवल की बात करते हैं, तो उसका असर भी यहाँ धरातल पे देखने को मिलेगा?
नहीं नहीं, यहाँ तो नहीं, ये तो पार्टी लेवल की बात है।
जी।
उसमें सचिन जी और गहलोत जी का तो अभी बहुत अच्छा चल रहा है। उसमें क्या हाई कमान जो फैसला करते हैं उसको सब मानते हैं, इसलिए सचिन और गहलोत का तो कोई मुद्दा है नहीं।
जी जी। जी।
और जो भी चुनाव होगा इसमें विधायक दल जो भी निर्णय लेंगे उस हिसाब से आगे मतलब सरकार बनेगी, और किसको सीएम बनाना वो तो हाई कमान का काम है।
जी। जी जी। आपने कहा कि अब की बार मैं दावेदारी कर रहा हूँ, कुशलगढ़ विधानसभा की वर्तमान जो विधायक महोदय है रमीला जी खड़िया, उनको लेके क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, रमीला जी खड़िया ने भी अच्छे काम किए गहलोत जी के साथ में, काफ़ी योजनाएं लाए हैं, लेकिन थोड़ा बहुत क्या है कि इसमें पुराने कार्यकर्ताओं को थोड़ा नज़रअंदाज किया जा रहा है, उससे लोगों में थोड़ा सा
जी जी।
क्रॉस है।
मतलब हाँ क्रॉस वोटिंग होने का या ऐसा कुछ हो सकता है।
जी जी जी।
इनको क्या सभी को साथ में लेके चलना चाहिए।
जी जी बिल्कुल।
और पुराने लोग हैं, पुराने जो ज़मीन स्तर पे जुड़े हुए हैं, लोगों से भावना से जुड़े हुए एक ऐसे लोगों को वो साथ में लेके नहीं चलने से थोड़ा सा मतलब है हाँ कहीं ना कहीं उसका असर देखने को मिल सकता है।
कहीं कहीं उसका असर देखने को मिल रहा है। जी जी।
लेकिन पार्टी जो भी निर्णय देगी, उसमें हम छः उम्मीदवार हैं, उसमें सज्जनगढ़ से रामचंद्र जी प्रधान साहब हैं, पूर्व प्रधान मोती भूरिया हैं, छगनलाल जी गरासिया हैं, कान सिंह डामोर हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी। जी जी जी।
इस प्रकार छः लोगों ने हमने आवेदन दिया है और छः में से जो भी पार्टी निर्णय दे
ऐसा भी सुनने में आया कि आपसी आपके बीच की ये भी एक गुटबाजी चल रही है कुशलगढ़ विधानसभा में भी।
ना ना कोई गुटबाजी नहीं है। ये तो क्या है कि हाई कमान ने जो मतलब निर्देश दिया, उनकी गाइडलाइन के अनुसार हम आवेदन दे रहे हैं।
जी जी। जी जी।
इसमें कोई गुटबाजी नहीं है।
जी जी।
गुटबाजी तो कहीं नहीं है। ये तो क्या कांग्रेस
कुल मिला के अगर टिकट एक को मिल जाती है तो इसमें कोई नाराज़गी नहीं रहेगी।
नहीं नहीं, कोई नाराज़गी नहीं रहेगी, हम सब साथ में हैं।
क्योंकि अब के क्योंकि काफ़ी पिछली बार भी काफ़ी आपका नाम चर्चाओं में था तो और टिकट भी नहीं मिली आपको तो अब की बार एक बार फिर आप चर्चाओं में हैं।
पर
तो कई बार ऐसा होता है कि कार्यकर्ता वो नाराज़ से हो जाते हैं।
नहीं नहीं, नाराज़ तो नहीं होते। इसमें क्या है कि अगली बार 2018 में हम सबने दावेदारी की थी, लेकिन पार्टी हाईकमान ने समझौता करके जनता दल को टिकट दे दी थी, तो हम सबने मिल करके, सभी दावेदारों ने मिल करके यह विचार किया कि भाई पार्टी ने जो हमको 30 साल से हरा रहा था उसको टिकट दे दी, तो इस वजह से हमने निर्दलीय रमीला जी को लड़ाया और एकजुट होकर लड़ाया था।
जी जी।
इसमें कोई गुटबाजी नहीं रही।
जी जी।
और अभी भी मतलब जिसको भी टिकट देंगे उसको हम सब साथ देंगे और आगे सरकार में बिठाएंगे।
अब की बार एक नई चीज़ आ रही विधानसभा चुनाव नज़दीक है और आदिवासी आरक्षण मंच काफ़ी एक बड़े लेवल पे चल रहा है। और विशेष तौर से अपने इस क्षेत्र की बात करें तो जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण की बात हो रही है, कहाँ तक सहमत?
ये तो क्या है कि आदिवासी बेल्ट है, लेकिन सरकार इस आदिवासी क्षेत्र के लिए काफ़ी विकास कर रही है।
जी जी। जी जी।
जैसे अभी बांसवाड़ा को संभाग बना दिया है, जो उदयपुर जाना पड़ता था जिन व्यक्तियों को संभाग के स्तर पे उनका यही सुविधा हो जाएगी, तो ये तो मांग तो करते हैं आदिवासी आरक्षण मंच की, लेकिन यहाँ पर भी मतलब सरकार ने टीएसपी क्षेत्र में 45 परसेंट आरक्षण दे रखा है, तो 45 परसेंट में भी काफ़ी कुछ हो जाता है।
जी जी। जी जी।
इसलिए ये मांग उनकी है, जायज़ हो सकती है, लेकिन हम उसको इतना तवज्जो नहीं देते हैं।
जी। आपके विचार में क्या होना चाहिए, हाँ या ना?
ना, ये तो आदिवासी आरक्षण मंच की मांग है, मांग करने वाले कर सकते हैं, जो भी बुद्धि बुद्धिजीवी हैं वो मांग करते हैं, लेकिन ये संभव नहीं है, क्योंकि राजस्थान मतलब हम क्या कांग्रेस है जो छत्तीस कौम को साथ लेके चलने वाली है, इसमें किसी विशेष जाति का मतलब कोई मतलब महत्व नहीं है।
जी जी। जी जी। जी जी। जी जी। जी जी।
और कांग्रेस आदिवासियों को भी के साथ भी खिलवाड़ नहीं कर रही है, वो भी अच्छा काम कर रही है।
जी जी। नहीं, ज़्यादातर आदिवासी आरक्षण मंच की बात करते हैं तो वो कहते हैं कि ज़्यादातर सत्तर से अस्सी परसेंट हमारी जनसंख्या निवास करती है और उसके बावजूद जो हमें जो जन आरक्षण है वो बहुत कम मात्रा में मिला हुआ है, तो उसको लेके कह रहे हैं।
नहीं, उसका तो क्या क्राइटेरिया बना हुआ है, जैसे एसटी को सोलह परसेंट है, एससी को बारह परसेंट है, तो आरक्षण तो हमको मिल रहा है और आरक्षण मिल रहा है, इसके अलावा भी पैंतालीस परसेंट और मिल रहा है टीएसपी क्षेत्र का, इसलिए इसमें किसी का मतलब किसी जाति का हनन नहीं हो रहा है।
कम मात्रा। जी। जी जी। जी जी जी। तो कुल मिला के आपका कहने का मतलब है कि सभी छत्तीस कौम की जो जनता है उसको साथ लेके चलना ही हमारा ध्येय है।
हाँ, सभी मतलब भारत में क्या सभी जातियाँ रहती है और सभी का सम्मान करना चाहिए, इसलिए सभी को साथ लेके चलने में ही मतलब सार है।
जी। जी जी। जी। तो यह थी हमारी खास मुलाकात कुशलगढ़ विधानसभा से, जो जिन्होंने कांग्रेस पार्टी से उम्मीदवारी जताई भैरव लाल जी डामोर, जिनका कहना है विशेष तौर से आदिवासी आरक्षण मंच पे बोले कि छत्तीस कौम जितनी भी है जनता सभी को हमें साथ लेके चलना है, भाईचारे की भावना भी बना के रखनी है। इसलिए धन्यवाद सर, आपने हमें समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir.